आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, इंटरफेरॉन क्या होते हैं, उनकी भूमिका बताइए। तो आइए इसे उत्तर की सहायता से समझ लेते हैं। उत्तर तो देखिए, इंटरफेरॉन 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 वायरस संक्रमित कोशिकाओं द्वारा, वह कोशिकाएँ जो किससे संक्रमित हो चुकी हैं, वायरस या विषाणु से संक्रमित हो चुकी हैं, तो वायरस संक्रमित कोशिकाओं द्वारा कोशिकाओं द्वारा द्वारा उत्पादित वे प्रोटीन हैं, द्वारा उत्पादित उत्पादित वे प्रोटीन होते हैं। तो देखिए, संक्रमित कोशिकाओं द्वारा उत्पादित वे प्रोटीन जो अन्य स्वस्थ कोशिकाओं, जो अन्य स्वस्थ, जो अन्य स्वस्थ कोशिकाओं, जो अन्य स्वस्थ कोशिकाओं को क्या करते हैं, को वायरस से सुरक्षा प्रदान करते हैं। को क्या करते हैं, को वायरस से, वायरस से क्या करते हैं, सुरक्षा प्रदान करते हैं, सुरक्षा प्रदान, सुरक्षा प्रदान करते हैं, करते हैं। तब ऐसे प्रोटीन क्या कहलाते हैं, इंटरफेरॉन कहलाते हैं। देखिए, वायरस से संक्रमित कोशिकाओं द्वारा अन्य स्वस्थ कोशिकाओं को बचाने के लिए, उन्हें सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक प्रोटीन उत्पादित किया जाता है, वही प्रोटीन क्या कहलाता है, इंटरफेरॉन कहलाता है। अब इसकी भूमिका क्या होती है यह भी हम समझ लेते हैं। तो देखिए, इंटरफेरॉन की भूमिका अन्य स्वस्थ कोशिकाओं को सुरक्षा प्रदान करने की होती है। फिर देखिए, यह सुरक्षा किस प्रकार प्रदान करते हैं तो वह हम समझ लेते हैं। तो देखिए, यह इंटरफेरॉन क्या करते हैं, अंतःकोशिकीय विषाणु की, यह इंटरफेरॉन क्या करते हैं, अंतःकोशिकीय विषाणु की वृद्धि को रोकते हैं। क्या करते हैं, वृद्धि को रोकते हैं यह इंटरफेरॉन। व इसके अलावा यह किस प्रकार इनकी वृद्धि को रोक पाते हैं, तो देखिए, यह इन विषाणु के न्यूक्लिक अम्ल, इन विषाणु का न्यूक्लिक अम्ल संश्लेषण तंत्र जो होता है, न्यूक्लिक अम्ल संश्लेषण तंत्र जो होता है इन विषाणुओं का, उसको क्या कर देते हैं, बाधित कर देते हैं। क्या करते हैं, बाधित कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि इनकी प्रतिकृति निर्माण में जो विषाणु होते हैं, इनकी प्रतिकृति निर्माण में यह क्या कर देते हैं, हस्तक्षेप कर देते हैं। किस प्रकार, न्यूक्लिक अम्ल संश्लेषण तंत्र को बाधित करके इनकी प्रतिकृति को क्या कर देते हैं, हस्तक्षेप करने की क्षमता रखते हैं। कौन, इंटरफेरॉन। और यह इंटरफेरॉन क्या करते हैं, यह मैक्रोफेज जैसी, यह मैक्रो फेज व इस जैसी अन्य प्रतिरक्षी कोशिकाओं, इस जैसी अन्य प्रतिरक्षी कोशिकाओं को क्या करते हैं? सक्रिय करते हैं। क्या करते हैं? सक्रिय करते हैं इंटरफेरॉन, ताकि अन्य स्वस्थ कोशिकाएँ, जिससे क्या होता है? अन्य, जिससे अन्य स्वस्थ कोशिकाएँ स्वस्थ कोशिकाएँ क्या हो? सुरक्षित रहें। क्या हो? सुरक्षित रहे व संक्रमित ना हो। सुरक्षित रहे और वह संक्रमित संक्रमित ना हो। तो देखिए, यह इनकी भूमिका होती है कि यह क्या करते हैं, अन्य स्वस्थ कोशिकाओं को संक्रमित होने से क्या करते हैं, बचाते हैं। क्या करते हैं, बचाते हैं। तो देखिए, हमारा प्रश्न यही समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको यह प्रश्न समझ आया हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।